राशिफल के अनुसार आज यानी बुधवार का दिन बहुत महत्वपूर्ण है। आइए जानते हैं ग्रहों के चाल के मुताबिक आपकी किस्मत के सितारे क्या कहते हैं। आइए जानते हैं मेष से लेकर मीन राशि वालों का राशिफल। मेष राशि वालों की बात करें तो आज का दिन आपके लिए लेन देन में सावधानी बरतने के लिए रहेगा। दान धर्म के कार्य में आपके प्रति रुचि रहेगी और आर्थिक मामलों में आपको सजग रहने की आवश्यकता है। स्थायित्व की भावना आपके मन में बनी रहेगी। आप किसी से कोई मांग कर वाहन ना चलाएं, नहीं तो किसी दुर्घटना के होने की संभावना बनती दिख रही है। स्वास्थ्य को लेकर कुछ चिंता बनी रह सकती है। वृषभ राशि वालों की बात करें तो आज का दिन आपके लिए कार्य क्षेत्र में कोई बड़ी उपलब्धि लेकर आने वाला है। व्यापार में तेजी आएगी। आपकी कुछ नए लोगों से मुलाकात होगी। बिजनेस की योजनाएं फलीभूत होंगी और कार्य क्षेत्र में आपको अच्छा लाभ मिलने की संभावना बनती दिख रही है। सरकारी नौकरी में कार्यरत लोगों को प्रमोशन मिल सकता है। आपके निर्णय लेने की क्षमता का आपको लाभ मिलेगा। मिथुन राशि वालों की बात करें तो आज का दिन आपके लिए पद व प्रतिष्ठा में वृद्धि लेकर आने वाला है। सामाजिक क्षेत्रों में कार्यरत लोगों को किसी पुरस्कार से सम्मानित किया जा सकता है। आप कामकाज पर पूरा भरोसा बनाए रखें। आप अपनी सुख सुविधाओं की वस्तुओं में भी इजाफा कर सकते हैं। आपको कुछ बातें गुप्त रखनी होंगी और किसी की सलाह पर चलने से आपको लाभ मिलेगा। सिंह राशि वालों की बात करें तो आज का दिन आपके लिए अकस्मात लाभ दिलाने वाला रहेगा। आपके परिवार के सदस्यों का प्रेम और सहयोग बना रहेगा, लेकिन आप अपने शारीरिक समस्याओं को नजरअंदाज ना करें, नहीं तो बाद में वो कोई बड़ी बीमारी बन सकती है। रक्त संबंधी रिश्तों में चल रही अनबन दूर होगी और ससुराल पक्ष का कोई व्यक्ति आपसे धन उधार मांग सकता है। कन्या राशि वालों की बात करें तो आज का दिन आपके लिए साख और सम्मान में वृद्धि लेकर आने वाला है। व्यापार में आपको बढ़ावा मिलेगा और आपको लेन देन के मामलों में सावधान रहने की आवश्यकता है। आपके लिए धर्म कर्म के कामों में आगे बढ़ना अच्छा रहेगा। संतान को संस्कारों का पाठ पढ़ाएंगे। निजी विषयों पर आपका पूरा फोकस रहेगा। आपको खान पान में सावधान रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य को लेकर कुछ चिंता बनी रह सकती है। तुला राशि वालों की बात करें तो आज का दिन आपके लिए सामान्य रहने वाला है। आपको कार्य क्षेत्र में अपने गुप्त शत्रुओं से सावधान रहना पड़ सकता है। प्रेम जीवन जी रहे लोगों ने साथी से यदि कोई बात गुप्त रखी थी तो वो उनके सामने उजागर हो सकती हैं। आपको अपने किसी मित्र की सेहत की चिंता सता सकती है। मान सम्मान के साथ साथ आत्मविश्वास तथा धन लाभ में वृद्धि के योग बनेंगे। भाग्य का भरपूर सहयोग आपको प्राप्त होगा। वृश्चिक राशि वालों की बात करें तो आज का दिन आपके लिए व्यर्थ के वाद विवाद में पड़ने से बचने के लिए रहेगा। आप अपनी महत्वपूर्ण योजनाओं में ध्यान लगाएं और सरकारी नौकरी की तैयारी में लगे लोगों को कुछ समस्याएं खड़ी हो सकती हैं। आप सभी से तालमेल बनाएं तो आपके लिए अच्छा रहेगा। आपको किसी उचित अवसर पर पूरा ध्यान देना होगा। संतान पक्ष की ओर से आपको कोई खुशखबरी सुनने को मिल सकती है। धनु राशि वालों की बात करें तो आज का दिन आपके लिए जल्दबाजी में किसी काम को करने से बचने के लिए रहेगा। बिजनेस के कामों पर आपका पूरा फोकस रहेगा और आपको वरिष्ठ जनों का पूरा सहयोग मिलेगा।
नौकरी कर रहे जातकों के लिए समय थोड़ा कठिनाई भरा रह सकता है। किसी भी प्रकार के मानसिक तनाव को अपने ऊपर हावी ना होने दें, सचेत रहें। मकर राशि वालों की बात करें तो आज का दिन आपके लिए आर्थिक दृष्टिकोण से अच्छा रहने वाला है। यदि आपने किसी को धन उधार दिया था तो वो आपको वापस मिल सकता है। आज अपने कार्य क्षेत्र में अधिक परिश्रम करने की आवश्यकता पड़ सकती है। शादीशुदा जिंदगी में कुछ उतार चढ़ाव देखने को मिल सकते हैं। आर्थिक स्थिति में कठिनाइयां देखने को मिल सकती हैं। कुंभ राशि वालों की बात करें तो आज का दिन आपके लिए आत्मविश्वास से भरपूर रहने वाला है। आप किसी से कोई वादा करें तो आपके लिए अच्छा रहेगा और आप उसे समय रहते पूरा करें, जिसके कारण आप साझेदारी में काम करने के लिए तैयार रहेंगे। आपकी कोई मन की इच्छा पूरी हो सकती है। भाग्य उन्नति के अच्छे योग बनेंगे। स्वास्थ्य को लेकर आने वाला हफ्ता अच्छा बना रह सकता है। meen rashi वालों की बात करें तो आज का दिन आपके लिए रचनात्मक कार्य से जुड़कर काम करने के लिए रहेगा और आपकी नेतृत्व क्षमता बढ़ेगी। आप अपनी आय को बढ़ाने के प्रयासों को तेज करेंगे। आज के दिन आप किसी बड़े लक्ष्य की ओर अग्रसर रहेंगे और रचनात्मक कार्य में आपकी पूरी रुचि रहेगी। आपको बिजनेस में कोई अच्छा प्रस्ताव मिल सकता है। स्वास्थ्य को लेकर समय थोड़ा तकलीफ देने वाला रह सकता है। अपने खान पान का विशेष ध्यान रखें। ऐसे ही अपना रोज का राशिफल जानने के लिए देखते रहें समय डिजिटल। वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।